दोस्ते आर आज हम बात करने वाले हैं शाओमी मी 11 Lite के बारे में जो की जल्द ही लॉंच होने वाला है इंडिया में जून 22nd को लॉंच होगा एंड यह जो है स्लिमस्ट एंड लाइटेस्ट फोन है 2021 का सिर्फ 157 ग्राम का है 6.8 mm का इसका जो थिकने से वह है तो वीडियो को पूरा देखना यार अगर आपको पूरी इंफॉर्मेशन चाहिए इसी मी 11 Lite के बारे में तो वीडियो को पूरा देखना अगर थोड़े सी पसंद है वीडियो अभी लॉंच होगा इंडिया में 5G वेरियंट इसका भी लॉंच नहीं होगा मी 11 Lite फीचेस की बात दिया तो 6.55 इंच की फुल एच्टी प्लस की डिस्प्ले देखने मिलेगी जो की एट हन्डे नेट की ब्राइडनेस के साथ आती है और वहीं पे 90 हर्थ का रिफ्रेश्ट दिया गया है जो की सपोर्ट करता है HDR 10 प्लस को भी यह डिस्प्ले सपोर्ट करता है कॉनिंग गॉरिला ग्लास 5 के प्रोडेक्शन दी गई है कॉलकम स्ने अब रगन 732 जी का यहां पे आपको प्रोसेसर मिल जाता है जो की आपको काफी अची प्रफॉर्मेंस दे देगा 6 GB of LPDDR4 X RAM मिलेगी और वहीं पे 128 GB of UFS 2.2 की स्टोर्च देखने को मिलती है बात करें तो पीछी की तरफ आपको जो है कामरा जो सेट अप है टोटल तीन कामरा सेट अप देखने मिलेगा 64 MP का प्रैमेरी सेंसर दिया गया है वहीं पे 8 MP का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंज 5 MP का टेली मैक्रो सेंसर दिया गया है एंड जो है USB Type-C port मिलता है जो चार्जिंग की स्पीड है वह एराउंड आपको देखने को मिल सकती है 33 Watt की 4250 mAh की बैटरी होगी सभी सेंसर इंक्लूडेड है जैसे प्रॉक्सिमिटी सेंसर एंबेर लाइट सेंसर आयर ब्लस्टर जैसे सभी यहां पर आपको जो है सेंसर म मिल जाएंगे 11 light 4G में 157 ग्राम का जो है इसका वेट है जो की काफी इंट्रेस्टिंग चीज है यहां पर आपको जो है अगर आपको हैंडी मतलब ज्यादा वेट वाले पसंद नहीं है फोन तो आप जो है इस फोन की तरफ जा सकते है इसका जो एक्सपेक्टेट प्राइस से स्टार्डिंग प्राइस एराउंड 25,000 रुपीज से देखने को मिल सकता है जब यह इंडिया में लॉंच होगा एंड जून 22 को ही इंडिया में लॉंच होने वाला है यूरोप में जो है यह पहले लॉंच हो चुगा था इसका 5G वेरियंट भी यूरोप में लॉंच जाला है तो आप सभी को कैसा लगा मी 11 लाइट जो है पूर जी वेरियंट शामी की तरफ से काफी बढ़ियां फोन है फ्लिप कार्ट पी आपको देखने को मिल जाएगा जून 22 टूवेल पीम के बाद में तो अपने उपीन शेर करते हो बताए कमन बॉक्स में वीडियो पत झाल झाल